पंद्रह अगस्त को लेकर शहर से सरहद तक सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। इसके चलते भारत pakistan अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर Operation Alert आज से 17 अगस्त तक चलाया जा रहा है। स्वतंत्रता दिवस पर आतंकी घुसपैठ और तस्करी की आशंका को देखते हुए बॉर्डर पर सुरक्षा घेरा बढ़ा दिया गया है। जीरो लाइन के पास तारबंदी में दोनों तरफ पेट्रोलिंग की जा रही है। बीएसएफ के जवान बॉर्डर पिलर पर खुर्रा चेकिंग कर रहे हैं। जवानों को 24 घंटे चौकस रहने के निर्देश मिल गए हैं। तो सरहद पर आज से शुरू होगा Operation Alert और आगामी 17 अगस्त तक जारी रहेगा। देखिए, आज से 17 अगस्त तक Operation Alert और बीएसएफ के जवानों को पूरी तरीके से 24 घंटे चौकस रहने के निर्देश मिल गए हैं। एक साथ जवान और अधिकारी बीएसएफ के चौकस रहेंगे। सरहद पर आज से Operation Alert शुरू हो गया है। आगामी स्वतंत्रता दिवस पर सुरक्षा संबंध में आज से 17 अगस्त तक किसी प्रकार की घुसपैठ और तस्करी की वारदातों को रोकने के लिए सेना की ओर से Operation Alert आज से आगामी 17 अगस्त तक। तो इस दौरान बीएसएफ के जवान और अधिकारी एक साथ 24 घंटे चौकस रहेंगे। ये निर्देश ऑर्डर्स उन्हें मिल गए हैं। सरहद पर आज से शुरू हुआ है Operation Alert और आज से 17 अगस्त तक Operation Alert जारी रहेगा। आगामी 15 अगस्त की तैयारियों को देखते हुए और किसी भी प्रकार की सीमा पार से घुसपैठ या तस्करी ना हो पाए, इसको लेकर के एक बार फिर से भारतीय जवान चौकस है। सीमा क्षेत्र की सुरक्षा के लिए बीएसएफ के जवान यहां पर पूरा समय ऑन ड्यूटी रहेंगे। 24 घंटे चौकस रहने के निर्देश उन्हें मिले हैं।